स्वर कोकिला भारत रत्न Lata Mangeshkar ने दुनिया को सदा सदा के लिए अलविदा कह दिया है। उनके चले जाने के बाद अब पीछे कुछ रह गया है तो वो है उनकी रूहानी आवाज़ और उनसे जुड़ी यादें। सभी की चहेती रही Lata Mangeshkar कभी विवादों से नहीं घिरी। साथ ही उनकी निजी जिंदगी के किस्से भी लोगों के सामने कम ही आए। एक सवाल जो उनके चहेतों के मन में आज भी है कि आखिर उन्होंने कभी शादी क्यों नहीं की। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रेरणा शर्मा। फरवरी का ये महीना जिसे प्यार के इजहार के महीने के रूप में भी जाना जाता है, आज सात फरवरी रोज डे के रूप में मनाया जा रहा है। तो इसी मौके पर हमने सोचा क्यों ना आपको खास लव स्टोरी से रूबरू करवाया जाए। तो आज हम आपको लता ताई की लव स्टोरी के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसे जानकर आप थोड़े हैरान जरूर हो सकते हैं, लेकिन ये कहानी प्रेरणादायक जरूर है। लता दीदी की लव स्टोरी राजस्थान से जुड़ी है। Lata Mangeshkar जितनी अपनी गायकी को लेकर समर्पित थी, उतनी ही समर्पित थी अपने प्यार को लेकर। Dungarpur राजस्थान की वो रियासत है जहां से लता ताई का गहरा नाता था। दोस्ती, प्यार, आत्मीयता, या यूं कहे लता दीदी का दिल तो यहीं बसता था। Dungarpur राजघराने के राज सिंह और Lata Mangeshkar की दोस्ती किसी से छिपी नहीं थी। उनकी यह दोस्ती कब प्यार में बदल गई, दोनों को ही इसका एहसास नहीं हुआ, लेकिन इसके चर्चे आम हो गए थे। लेकिन आपने सुना ही होगा, प्यार सच्चा वही जिसको मिलती नहीं मंजिलें। Lata Mangeshkar और राज सिंह का प्यार भी कुछ ऐसा ही था। उनके प्यार को कभी मंजिल नहीं मिली, लेकिन उम्र भर कुंवारे रहकर दोनों ने अपने प्यार को अमर कर दिया। raj singh dungarpur रियासत के राजा रहे लक्ष्मण सिंह के बेटे थे। स्कूल के समय से ही उन्हें क्रिकेट खेलने का बहुत शौक था और इसके साथ ही वे Lata Mangeshkar की आवाज के भी दीवाने थे। दूसरी ओर हमारी स्वर कोकिला, संगीत की दुनिया का बड़ा नाम, लेकिन संगीत के साथ ही वे क्रिकेट की भी दीवानी थी। दोनों की इन्हीं खूबियों के चलते एक दूसरे से नजदीकियां बढ़ने लगी। अब प्यार में पहली मुलाकात बड़ी अहम होती है। राज सिंह की Lata Mangeshkar से पहली मुलाकात उनके घर पर ही हुई थी। उन्नीस सौ उनसठ में राज सिंह लॉ करने के लिए मुंबई गए थे। क्रिकेट के शौकीन राज सिंह उन्नीस सौ पचपन से ही राजस्थान रणजी टीम से जुड़े हुए थे। राज सिंह की मुंबई के क्रिकेट मैदान में Lata Mangeshkar के भाई हृदयनाथ मंगेशकर से मुलाकात हुई। वे अक्सर राज सिंह को अपने साथ घर लेकर जाते थे और वहीं पर राज सिंह की मुलाकात होती थी Lata Mangeshkar से। प्यार को जताने के और उसके इजहार करने के अपने तरीके होते हैं। राज सिंह भी अपने प्यार की आवाज़ हमेशा अपने साथ रखते थे। इसके लिए वे सदा एक टेप रिकॉर्डर अपने साथ ही रखते थे और जिसमें उनकी प्रेमिका के गाए हुए गाने हुआ करते थे। जब ऐसे प्यार को मंजिल नहीं मिलती तो दिमाग में एक सवाल जरूर आता है कि आखिर क्यों? तो इसके पीछे कारण था राज परिवार। खबरों की माने तो दोनों की शादी हो भी जाती, लेकिन राज परिवार इस बात के लिए राजी नहीं था।
कि कोई भी साधारण परिवार की लड़की राज परिवार की बहू बने। वे चाहते थे कि राज परिवार की लड़की ही राज परिवार की बहू बननी चाहिए। हालांकि राज सिंह अपने परिवार की जिद के आगे झुक गए, लेकिन बाद में उन्होंने कभी शादी नहीं की। राज सिंह Lata Mangeshkar को प्यार से मिट्ठू बुलाया करते थे, लेकिन वाकई में आज के इस जमाने में वो पुरानी सी मोहब्बत मिलना मुश्किल है। नमस्कार।